Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग बना रहे हैं Santa क्लॉज। तो Santa क्लॉज बनाने के लिए हमें राउंड करना है, जो, जो हम ड्राइंग से ऐसे किसी भी चीज़ को बिठा के आप ड्रॉ कर सकते हो। सर्कल, कोई बैंगल या जैसे मैंने यहाँ पे एक वो फ्रूट्स वाले कंटेनर का बैठाया है वैसे। तो इसके साइजेस है थ्री इंच बड़ा वाला साइज़ है थ्री इंच एंड मिडिल वाला साइज़ है two point five inch and small वाला साइज़ है वन पॉइंट फाइव इंच। तो जो थ्री इंच है उसके दो पीसेस चाहिए हमें, और वाइट वाला वन पीसेस एंड पिंक वाला वन पीसेस। अब हम लोग एक ब्लैक कलर का पेपर लेंगे, छोटा सा ही, उसको फोल्ड कर लेंगे। टू टू इंच के अप्रॉक्स का पेपर है, वन बाई टू इंच का, उसको फोल्ड करके टू पीसेस के लिए बना रहे। इसमें हम पहले हैंड ड्रॉ करेंगे। आपको वीडियो में दिख ही रहा होगा कि हैंड्स को ऐसे करके सर्कल करके और सिंपल हैंड आपको ड्रॉ कर लेना है, जो कि Santa का ग्लव्स बनेगा जब हम लोग इसको यूज़ करेंगे। फिर इसको सीजर से कट कर लेना है। अब ये सीजर से कट हो चुका है, ये टू पीसेस है। इसकी जो अंदर थंब फिंगर के अंदर का कॉर्नर होगा उसको भी नीटली कट कर देना है, जिससे कि फिंगर क्लियरली समझ में आए। अब एक रेड जो पेपर से हम लोग सर्कल किए थे वही रेड को लेके आ, उसका एक ट्रायंगल, एक कॉर्नर से ट्रायंगल टाइप का निकाल लेना है। तो यही ट्रायंगल से आपका कैप बनेगा Santa क्लॉज का। तो मैंने अंदाजे किया है, आप अगर चाहो तो उसको भी लाइन ड्रॉ करके ऐसे ट्रायंगल शेप का कट कर सकते हो। अब ये हो गया हमारा Santa क्लॉज का कैप। इसके लिए हमें चेक कर ले रहे हैं कि कैप के साइज़ कितना होना चाहिए। थोड़ा दोनों साइड से बड़ा हुआ है क्योंकि उसको हम फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके अंदर की ओर करेंगे। आपको दिखेगा भी, देखिए ऐसे मैंने फोल्ड कर लिया है अंदर की साइड से।
पहले एक बार नाप लीजिए जो भी सर्कल आपका है, क्योंकि हो सकता है आपने कोई और सर्कल बनाया है, साइज़ अकॉर्डिंग अलग अलग हो, तो ऐसे करके आप चेक कर लीजिए साइज़ एंड then ऐसे। अब आप कह सकते हो कि इसको आप डबल फोल्ड में ही कर सकते हो, लेकिन डबल फोल्ड करने से वो लुक वाइज इतना अच्छा नहीं आएगा, इसलिए मैंने दोनों साइड से ऐसे फोल्ड कर लिए हैं जिससे कि लुक अच्छा आता है। ये फोल्ड पार्ट बैक साइड में रहेगा और ऐसे ये कैप लगेगा। अब यहाँ से एक छोटा सा कट ऐसे करके इसको फोल्ड कर देना है। अगर आप चाहो तो फोल्ड कर सकते हो, अदरवाइज़ आप ऐसे सिंपल नॉर्मल भी रख सकते हो, जो कि स्ट्रेट लुक हो आएगा। ये थोड़ा फोल्ड किया हुआ है तो और थोड़ा लुक इन्हांस हो जाता है। अब आइए अब सबको, अच्छा यहाँ बेल्ट के लिए मैंने एक ब्लैक कलर का छोटा सा स्ट्रिप कट किया है, वो अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। थिकनेस आपकी जितनी भी मतलब मोटा देना है या पतला देना है वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। अब एक वाइट कलर का पेपर लेके उससे हम लोग यहाँ पे पहले ड्रॉ कर रहे हैं उनका जो मूंछ है उसको, मूंछ को ऐसे ड्रॉ करके अगर इसके ऊपर हम कॉटन लगाते हैं तो वो लुक वाइज और ज़्यादा बेटर लगता है और कॉटन को एक बेस भी मिल जाता है जो कभी भी मतलब ऐसे ही रहेगा। अब इसके ऊपर नॉर्मल हाँ इसके ऊपर अब देखो नॉर्मल कॉटन हम लेके इसके ऊपर लगाते हैं। ये हैंड्स के ऊपर का एक बॉर्डर भी कट कर लिया है वाइट कलर में, जो ऐसे पेस्ट करेंगे हैंड के ऊपर में दोनों हैंड्स पे। एंड फिर जो उनका मूछ है इसके ऊपर भी आप चाहो तो कॉटन लगा सकते हो, मैंने नहीं लगाया लेकिन आप चाहो तो और अच्छा लगेगा, आप लगा सकते हो ऐसे। नॉर्मल कॉटन जो सर्जिकल कॉटन होता है वही कॉटन है। अब इस मूछ के ऊपर भी हम ऐसे कॉटन लेके ऐसे पेस्ट कर दिए हैं। ये देखिए कॉटन पेस्ट करके, और ये बैक साइड में इसका पेपर ही है। अब ये बेल्ट है, बेल्ट के ऊपर भी हम कॉटन लगा लेंगे।
अगर आपका कॉटन ऐसे बाहर निकल रहा है लाइन से तो आप उसको हल्का सा ट्रिम भी कर सकते हो। ट्रिम करके जो पेपर लाइन है ना, उसी के अकॉर्डिंग आप ट्रिम कर देना। तो एकदम एक जैसा बनेगा। अब सारे चीज़ हमारे पास बेसिक रेडी है। टू रेड के circle, one white circle, one pink circle, cap, मूछ एंड ग्लव्स वाला पार्ट भी सारे रेडी है। अब ये वाइट पेपर के ऊपर पिंक को ऐसे पेस्ट करेंगे। देन कैप को तो एक बार मैं रख के देख रही हूँ सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। एंड देन इसका बॉडी, रेड कलर का बॉडी एंड हैंड, ऐसे सारे चीज़ों को पेस्ट कर लेना है। एक बार चेक कर लिया सही से सब सही है या नहीं, तो फिर अब हम उस पर उसको पेस्ट कर रहे हैं। अब बॉडी को भी इसमें ऐड कर रहे हैं, अटैच कर रहे हैं। एंड हैंड बहुत ही सिंपल है, बच्चे भी कर सकते हैं, बहुत इजीली है। सर्कल आप किसी भी चीज़ से कर सकते हो, जो भी साइज़ आपको चाहिए, एक बड़ा से बड़ा साइज़ भी चाहिए तो आप सर्कल कर सकते हो। कोई भी बड़ा यूटेंसिल यूज़ करके या कोई भी राउंड ऑब्जेक्ट यूज़ करके। ये गया इनकी मूछें। अब अब हम लोग इनका फीचर्स बनाएँगे। आईज़ आईज़ के लिए आप स्केच पेन से ब्लैक कलर का आईज़ बना लेना। अब इनका नोज़ नोज़ मैं चाहती हूँ थोड़ा सा थ्री में आए, फ्लैट ना हो। इस, अगर फ्लैट करना है तो फिर मैं पेन से ही कर सकती थी, लेकिन मुझे थोड़ा सा हाई देना था थ्री डी लुक में, तो मैं यहाँ पे एक कॉटन लेके उसको राउंड अप करके और नोज़ के पोजीशन में रख रही हूँ। चेक कर रही हूँ कि फेस के अकॉर्डिंग नोज़ सही है या नहीं। कई बार बड़े हो जाते, कई बार छोटे हो जाते, तो वो चीज़ अब ये सही है। अब मैं इसको भी पेस्ट कर दूँगी। आपको अगर ज़्यादा करना है तो आप Santa का जो बियर्ड का पार्ट है जो दिख रहा है आपको कि पेपर से है, तो उसको में भी आप थोड़ा-थोड़ा कॉटन लगा सकते हो।
लेकिन ये मैं सजेस्ट करूँगी आप तभी करो जब आपका Santa जो है वो साइज़ में बड़ा हो। अगर स्मॉल है तो उसमें नीटनेस के लिए ऐसे ही पेपर वाले ही सही लग रहे हैं। अब ये एक जो रेड वाला पार्ट है, ये मूवेबल Santa है, ये मूविंग ऐसे ऐसे मूव करता है तो इसके लिए हम ये वाले सर्कल को हाफ में क्रीज करके दोनों पार्ट को ऐसे मोड़ लेंगे। हाफ में क्रीज करके दोनों पार्ट को मोड़ के और उसके ऊपर में इसको सेंटर से लगाएंगे, पूरा सेंटर चेक करके सीधा लगाएंगे। ये ज़रूरी है कि सेंटर चेक किया जाए, अदरवाइज़ वो मूव नहीं करेगा। अब लास्ट में आपको वीडियो में दिखेगा कि ये कैसे मूवमेंट इसकी होती है। अब हम लोग बेल्ट में भी एक बेल्ट का बकल बना ले रहे हैं। लगभग Santa तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियोस और मेरी आर्ट और अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और like बटन, शेयर सब कीजिए। अपने फ्रेंड्स को भी बताइए इस चैनल के बारे में। ये मूव मूवेबल Santa है, बहुत इजी है, जो बच्चे इजीली बना सकते हैं। Thank you for watching.